बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की तरफ से। कितने पद है, कौन कौन से बच्चे इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं, मेल एंड फीमेल, क्या दौर होगी, कैसे इसको अप्लाई करना है, क्या एजुकेशन, क्या एज लिमिट, ये सारा डिटेल्स इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे। ये भी आपको बताएंगे कैसे इसको अप्लाई करना है, क्या लास्ट डेट है, क्या स्टार्टिंग डेट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना समय लेते हुए। अगर आप देख रहे थे एक हज़ार लाइक का टारगेट, हंड्रेड प्लस शेयर का टारगेट है, तो जल्दी से पूरा कर देना। सो गाइस, बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट है, BSF Constable जीडी की रिक्वायरमेंट होने वाली है। इसके अंदर कैसे इसको अप्लाई करना है, सबसे पहले इसकी जो डिटेल्स है वो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो डिटेल्स की बात करें तो कितना पोस्ट होने वाले है, सबसे पहले ये चीज़ आपको बता दें। तो इसके अंदर यहाँ पर पद की संख्या की बात करें तो अठारह हज़ार नौ सौ पदों के लिए, यानी कि मैक्सिमम मान के चले कि उन्नीस हज़ार पदों के यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन आई हुई है। बात करते हैं इसके अंदर सबसे पहले डिटेल्स के अंदर यहाँ पर जो है नेम ऑफ the post क्या होने वाली है। तो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी कि कांस्टेबल जीडी की पोस्ट आपको जनरल ड्यूटी की पोस्ट देखने को मिलेगी। जेंडर की बात करें तो मेल एंड फीमेल दोनों, यानी कि महिला पुरुष दोनों को मौका मिल गई है। इसके अंदर ऑर्गेनाइजेशन बोर्ड ने की बात करें तो बॉर्डर सिक्योरिटी बोर्ड होने वाली है, यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की तरफ से ये ऑर्गेनाइज की जा रही है ये वैकेंसी को लेकर। जॉब कैटेगरी डिफेंस को जॉब आपको देखने को मिलेगा। Who can apply, तो ऑल इंडिया वैकेंसी है, पूरे भारत के बच्चों को इसके अंदर मौका दिया जा रही है, पूरे भारत के बच्चे इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो। वैकेंसी की बात करें यहाँ पर कांस्टेबल जीडी की वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा। एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन है, जी हाँ दोस्तों, अपने फ़ोन से ही आवेदन कर सकते हो और आपका आवेदन हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो जाएगी। बात करते हैं यहाँ पर जॉब लोकेशन के बारे में, तो ऑल ओवर इंडिया, और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जेंडर मेल एंड फीमेल दोनों। टोटल पोस्ट मैंने आपको बताया, यहाँ बताया कि यहाँ पर अठारह हज़ार नौ सौ पदों के लिए मान के चलिए यहाँ पर उन्नीस हज़ार पदों के लिए नोटिफिकेशन आई है। अगर आप इस फॉर्म को ले अप्लाई करते हो तो यहाँ पर आपको जो चार्ज पे करना पड़ेगा मात्र आपको सौ रुपया। आप चाहे यहाँ पर जो है किसी भी कैटेगरीज के साथ हो, चाहे आप एस टी एस सी हो या फीमेल हो, ओ बी सी हो, जनरल हो, सारे बच्चों को यहाँ पर जो है सौ रुपया पे करना ही पड़ेगा। इसके अंदर बात करते हैं एज लिमिट, आपका एज लिमिट कितना होना चाहिए। तो मिनिमम एज लिमिट जो आपसे मांगी जा रही है वो एटीन ईयर यानी कि अठारह साल, और मैक्सिमम की बात करें पच्चीस साल। अगर आप अठारह से पच्चीस के बीच बिलोंग्स करो या फिर इस एज लिमिट के अंतर्गत आते हो तो बिल्कुल आवेदन कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। जो बच्चे यहाँ पर आयु सीमा के अंदर एज रिलेक्सेशन खोज रहे हैं उनको भी मौका इसके अंदर यहाँ पर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, ओबीसी के लिए तीन साल के लिए और एसटी के लिए पाँच साल के लिए आपको यहाँ पर जो है छूट मिल रही है एज लिमिट के अंदर। तो बहुत बड़ी एज लिमिट के अंदर छूट मिल रही है, तो आप यहाँ पर बेझिझक अप्लाई कर सकते हो। इसके अंदर जो आपसे मांगे जा रही है वो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका कितना होना चाहिए। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो होना चाहिए वो बारहवीं पास यानी कि ट्वेल्थ पास होना चाहिए। किसी भी बोर्ड से हो, किसी भी स्कूल से हो, किसी भी राज्य से हो, किसी भी कॉलेज से हो, आप अप्लाई कर सकते हो। लेकिन जो चाहिए वो हर सब्जेक्ट के अंदर जो चाहिए वो फोर्टी परसेंट मार्क्स जो है वो होना चाहिए। अगर आप इसके अंदर है तो बिल्कुल यह आवेदन कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। बात करते हैं यहाँ पर और भी डिटेल्स के बारे में। यहाँ पर जो डिटेल्स आपसे जो मांगी जा रही है वो फिजिकल फिटनेस टेस्ट के अंदर यहाँ पर जो मांगी जा रही है वो हाइट हाइट जो होना चाहिए वो आपका एक पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए अगर आप मेल हो तो। वहीं फीमेल की बात करें यहाँ पर तो एक संतावन सेंटीमीटर होना चाहिए। और जो बच्चे नॉर्थ जोन से हैं, चाहे मेल हो या फीमेल हो, उनके लिए यहाँ पर एक पचास सेंटीमीटर होना चाहिए। चेस्ट ओनली फॉर यहाँ पर सत्तर प्लस फाइव सेंटीमीटर है, यानी कि एक्सपेंड करके ओनली सिर्फ मेल के लिए। वैकेंसी डिटेल्स एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, जीडी कांस्टेबल के होने वाली है अठारह हज़ार नौ सौ पदों के लिए आई है।
वेन्यू की बात करें ऑल इंडिया यहाँ पर होने वाली है और रनिंग जो टेस्ट आपसे जो मांगी जा रही है वो स्टेट वाइज रनिंग होगी, यानी कि हर स्टेट के अलग अलग डेट को बुलाया जाएगा और अलग अलग दिन यहाँ पर होगी। बात करते हैं पर रनिंग जो आपसे करवाई जा रही है वो 4.8 किलोमीटर, वो भी 22 मिनट के अंदर। वहीं फीमेल के लिए वहाँ पर जो करवाई जा रही है वो 1.6 किलोमीटर, वो भी 7 मिनट 30 सेकंड के अंदर। लॉन्ग जंप हाई जंप में आपको यहाँ पर ज़्यादा नहीं करना है, ग्यारह फीट है और नौ फीट फीमेल को। हाई जंप की बात करें चार फीट है और यहाँ पर तीन, तीन फीट है, तो दोनों में तीन तीन चांस आपको देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स की बात करें जो कि आपको कागजात यहाँ पर लगानी पड़ेगी जो अप्लाई करते समय, photo and signature light colour background होना चाहिए, एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए ट्वेल्थ पास और डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए और पैन कार्ड आधार कार्ड में से किसी एक आईडी प्रूफ आपको अटैच करनी ही पड़ेगी, तभी आपका फॉर्म जो है वो सही तरीके से अप्लाई होगा। इसके अंदर यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले फिजिकल होगा, उसके बाद मेडिकल होगा, रिटन टेस्ट होगा और मेरिट लिस्ट, यानी कि चार तरीके से आपको जो है क्वालिफाई करना पड़ेगा, तभी आपका हंड्रेड परसेंट यहाँ पर सिलेक्शन होगी। कैसे इसको अप्लाई करना, how to apply करके यहाँ पर दिया गया हिंदी इंग्लिश दोनों में आप देखकर भी आवेदन कर सकते हो। कब से स्टार्टिंग है तो एक नवंबर से 2022 से फॉर्म स्टार्ट हो चुकी है और बहुत सारे बच्चों ने अप्लाई करना स्टार्ट कर दिया, बहुत सारे बच्चों का अप्लाई हो चुका है। जो भी बच्चे अप्लाई किए वो अपने फ़ोन से किया, आप भी कर सकते हो। एलेवंथ नवंबर दो हज़ार बाईस तक यहाँ पर लास्ट डेट रखी गई है, तो एक से ग्यारह के बीच ये आवेदन चलेगी, तो बिल्कुल आराम से करना।